अरविंद केजरीवाल और आम आदमी पार्टी कह रही है कि इस्तीफा नहीं देंगे और जेल से सरकार चलाएँगे। वहीं भाजपा दिल्ली की सड़कों पर उतरकर केजरीवाल से इस्तीफा मांग रही है। भाजपा के नेता कहते हैं कि ये वही केजरीवाल है जो पहले कहते थे कि यदि आरोप लगे तो पहले इस्तीफा होना चाहिए और उसके बाद जाँच होनी चाहिए। आज वो जेल में है और कहते हैं इस्तीफा नहीं देंगे, जेल से ही सरकार चलाएँगे। वहीं दिल्ली विधानसभा अध्यक्ष रामनिवास गोयल ने कहा कि केजरीवाल इस्तीफा नहीं देंगे। संविधान में ऐसा कहीं नहीं उल्लेखित है कि इस्तीफा देना होगा, इसलिए ना केजरीवाल इस्तीफा देंगे और ना उन्हें इस्तीफा देना चाहिए। अब पहला सवाल है, क्या जेल से सरकार चलाई जा सकती है या जेल में रहकर कोई मुख्यमंत्री सरकार चला सकता है? इस सवाल को लेकर के राज्यसभा के पूर्व महासचिव योगेंद्र नारायण ने कहा था कि केजरीवाल को ईडी ने गिरफ्तार किया है। ऐसे में यदि उन्हें न्यायिक हिरासत में भेजा जाता है तो ये सीधे तौर पर अदालत पर निर्भर होगा कि वो उन्हें मुख्यमंत्री पद के दायित्व का निर्वहन करने देती है या नहीं। उन्होंने आगे कहा कि इसे लेकर के संवैधानिक नियम कायदे जैसी कोई बात नहीं है। हालाँकि पूर्व में ऐसा कोई मामला ध्यान में नहीं आता जब किसी प्रधानमंत्री या मुख्यमंत्री ने जेल में रहकर सरकार चलाई हो। न्यायमूर्ति सेवानिवृत्त सुधीर अग्रवाल, जो एनजीटी के न्यायिक सदस्य हैं, कहते हैं कि किसी सरकारी अधिकारी के जेल जाने की स्थिति में उसे निलंबित करने का कानून है, लेकिन राजनेताओं पर कानूनी तौर पर ऐसी कोई रोक नहीं है। फिर भी चूँकि दिल्ली पूर्ण राज्य नहीं है, ऐसे में अगर मुख्यमंत्री इस्तीफा नहीं देते हैं तो राष्ट्रपति दिल्ली में राष्ट्रपति शासन लागू कर सकते हैं। सुप्रीम कोर्ट के वकील विनीत जिंदल ने बताया, कानून के मुताबिक दोषी ठहराए जाने तक अरविंद केजरीवाल दिल्ली के सीएम पद से इस्तीफा देने के लिए बाध्य नहीं है। लोक प्रतिनिधित्व अधिनियम 1951 अयोग्यता प्रावधानों की रूपरेखा देता है, लेकिन पद से हटाने के लिए दोष सिद्धि आवश्यक है। एक मौजूदा सीएम के लिए इस्तीफा एक नैतिक विकल्प हो सकता है। इसके अतिरिक्त एक मुख्यमंत्री कुछ अनुमतियों के साथ जेल से शासन कर सकता है, जैसे कैबिनेट बैठकें आयोजित करना और जैन जेल मैनुअल के अनुसार अदालत की मंजूरी के साथ फाइलों पर हस्ताक्षर करना। अब दूसरा सवाल यह है कि क्या दिल्ली में लग सकता है राष्ट्रपति शासन? केजरीवाल को सीएम बने रहने के लिए जेल से राहत की आवश्यकता होगी या एलजी दिल्ली के शासन को लेकर अनुच्छेद 239 ए ए के तहत सरकार को निलंबित करने के लिए राष्ट्रपति को शामिल कर सकते हैं। उपराज्यपाल अनुच्छेद 239 ए बी के तहत राष्ट्रपति शासन के लिए संवैधानिक मशीनरी की विफलता को उचित ठहरा सकते हैं, जिससे संभावित रूप से केजरीवाल को इस्तीफा देना पड़ सकता है और दिल्ली पर केंद्र सरकार के नियंत्रण का निर्देश दिया जा सकता है।
आज ही दिल्ली हाईकोर्ट में सुरजीत यादव की एक याचिका की सुनवाई हुई, जिसमें याचिकाकर्ता ने केजरीवाल को मुख्यमंत्री पद से हटाए जाने की बात कही थी, जिसे कोर्ट ने सिरे से खारिज कर दिया। हाईकोर्ट ने याचिका को खारिज करते हुए कहा कि यह ऐसा विषय नहीं है जिसमें कोर्ट दखल दे। अगर संवैधानिक विफलता नजर आती है तो एलजी इसे देख सकते हैं। जानकार कहते हैं कि उपराज्यपाल दिल्ली के शासन को लेकर अनुच्छेद 239 ए ए के तहत सरकार को निलंबित करने के लिए राष्ट्रपति को शामिल कर सकते हैं, पर भाजपा को डर है कि इसका चुनावी फायदा आम आदमी पार्टी को ना हो जाए। हालांकि केजरीवाल की गिरफ्तारी की सिंपैथी आम आदमी पार्टी को मिलती दिख रही है, पर यदि राष्ट्रपति शासन लग जाता है तो भाजपा को ज्यादा नुकसान उठाना पड़ सकता है। आम आदमी पार्टी भी यही सोचकर इंतजार कर रही है। देखते हैं ऊंट किस करवट बैठता है। केजरीवाल के जेल जाने के बाद भाजपा को नुकसान होता है या मोदी जी का नाम इस नुकसान की भरपाई कर दिल्ली में वापस सातों लोकसभा सीटों पर भाजपा को कब्जा दिला पाता है। आपको ये खबर कैसी लगी कमेंट करके जरूर बताइएगा।